Hello everyone, welcome all of you again on your YouTube channel The RS Campus जहाँ पर आज हम framing questions and tech questions की series में अपना part 10 करने वाला है तो देखिए इसमें हम पढ़ेंगे how के बारे में तो how का अर्थ होता है कैसे यह किस परकार ठीक है, how का अर्थ आपको काम करने का तरीका बताता है किया आवागमन के साधन के बारे में बताता है अब ट्रिक क्या है, ट्रिक देखो वर्ब से आपको person करना है कि कैसे यह किस परकार इसका जो answer आएगा उसकी जगे आपको how लिखना है और फिर hsv.o मतलब helping verb, subject, man verb, object और question mark लगा कर complete करना होगा, कैसे देखिए example एक्जांपल आपका पहला है, he was crying loudly, तो crying कर रहा है, कैसे कर रहा है loudly, तो loudly को टाकर के क्या लगा दिया, how लगा दिया, फिर helping verb वोज आ गया, subject आपका ही आ गया, और crying आपकी man verb आ गई और question mark लगा दिया, इसके बाद में अगला देखिए looks very beautiful in this sari, तो कैसे लग रही है, very beautiful, तो इसको हटा करके क्या लगा दिया, how looks आपकी verb की first form के साथ, as, या, yes वाली है, तो इसके जगे हम does लगा देंगे, subject c आ जाएगा, look up की verb आ जाएगी, क्योंकि do does didn't के बाद में verb की first form आती है, in this sari बच गया, तो इसको लग देंगे, और question mark लगा देंगे, is that clear, इसके बाद में अगला देखिए, I like my teacher most, like करता है, कैसे करता है, most like करता है, तो most को अठा दो, how लगा दो, like verb की first form आई है, तो do add जाएगा, तो I के according do हो गया, और I का इधर you बन गया, ठीक है, like आपकी verb की first form आगई, my का your हो गया, और teacher का teacher आगया, तो how do you like your teacher, ऐसा आपका question बन जाएगा, इसके बाद मैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और channel पर पहली बार आए, तो subscribe जरूर कीजिएगा, तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye.